भाई, इस समय तो आम आदमी पार्टी पर वक्री दृष्टि छाई हुई है। जितना मुसीबत से निकलने का प्रयास करो, उतना ही घूम फिरकर मुसीबत के दलदल में फंसते ही चले जा रहे हैं। और इसमें सीबीआई का छापा तो कोड़ में खाद समान सिद्ध हो रहा है। परंतु बात यहीं पर खत्म नहीं होती। सीबीआई ने अपने एफआईआर को सार्वजनिक करते हुए जिन नामों को गिनाया, उनमें से एक ऐसा भी है जिसे सुन आप भी कहेंगे,
काफी फैला हुआ बिजनेस है।
नमस्कार, स्वागत है आपका टीएफआई पर, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। और मैं अनिमेश पांडे आपको परिचित कराऊँगा कि कैसे सिसोदिया के AIB के पूर्व मैनेजर से संबंध बहुत महत्व रखते हैं और कैसे ये Manish Sisodia और आम आदमी पार्टी के लिए आगे चलकर काफी हानिकारक भी सिद्ध होंगे। इससे पूर्व कि हम आगे बढ़े, यदि आपको हमारे विचार पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं और आप हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। अब भाई, आम आदमी पार्टी पर सीबीआई की रेड पड़े और वो नेशनल न्यूज ना बने, ऐसा हो ही सके का? ढिंडोरा पिट गए पूरे मोहल्ले में। परंतु सीबीआई भी बिल्कुल छाती ठोक के सभी आरोपियों की डिटेल सार्वजनिक कर दिए, जो दिल्ली के उस शराब नीति पर आधारित थी जिसके संदेह के घेरे में आते ही दिल्ली सरकार को उसे रद्द करना पड़ा था। परंतु इसका यूट्यूब के विवादित ग्रुप AIB से क्या लेना देना? असल में 15 आरोपियों में से एक नाम विजय नायर का भी है, जो ओएमएल नामक ग्रुप के सीईओ रह चुके हैं। यह कंसल्टिंग फर्म है जो पूर्व में ईस्ट इंडिया कॉमेडी और ऑल इंडिया का प्रबंधन संभालती थी। अधिवक्ता एवं विचारक अभिषेक द्विवेदी के अनुसार, जहाँ तक मैं जानता हूँ, ये वही व्यक्ति है जो आम आदमी पार्टी को सेवाएँ देने से पूर्व स्वयं यौन शोषण एवं स्टॉकिंग के लिए आरोपी माना गया था। इन्हें टीवीएफ जैसी संस्था पर कीचड़ उछालने का आरोपी भी माना जाता है।
अरे देवा ये गड़बड़ है बाबा।
इस पर सहमति जताते हुए कुछ सोशल मीडिया यूजर्स ने कुछ स्क्रीनशॉट भी शेयर किए जिसमें इनके कच्चे चिट्ठे सार्वजनिक हुए। जो व्यक्ति कभी AIB जैसे वामपंथी निकृष्ट कलाकार ग्रुप को अपनी सेवाएँ प्रदान करता था, वो आम आदमी पार्टी का खासम खास बन गया और किसी को भनक भी नहीं लगी। ये कौन सी ईमानदार राजनीति है केजरीवाल महोदय? परंतु आपको क्या प्रतीत होता है, ऐसा पहली बार हुआ है? अभी कुछ ही दिन पूर्व दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी नेताओं का फेसबुक पेज मैनेज करने वालों को लेकर काफी बड़ा खुलासा हुआ। Media portal the Indian Affairs के अनुसार दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, आम आदमी पार्टी आतिशी मार्लेना, राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा और अन्य नेताओं के फेसबुक पेजों को अमेरिका, कतर और लिथुआनिया में रहने वाले लोग मैनेज कर रहे हैं। इस जाँच के अनुसार आम आदमी पार्टी सुप्रीमो और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल का फेसबुक पेज 28 लोग मैनेज करते हैं।
इन 28 में से 26 लोग भारत के हैं, वहीं एक व्यक्ति अमेरिका का और दूसरा कतर का है। यह वही अमेरिका और कतर है जो सोशल मीडिया पर किसी भी नैरेटिव और प्रोपेगेंडा को हवा देने में अपनी अहम भूमिका निभाते हैं। अभी भारत से केवल 10 एडमिन ही पेज को मैनेज करते हैं, लेकिन जैसे ही यह खबर वायरल हुई, कतर और अमेरिका सहित बाकी सभी को भारत से 16 अगस्त को ही हटा दिया गया। देखो जी, कोई कैसा भी हो, लेकिन कम से कम इतना तो ढोंग ना करे कि उसे छुपाने के लिए इतना स्वांग रचना पड़े जैसा सिसोदिया महोदय रच रहे हैं। सच पूछे तो अब ये AIB कनेक्शन उनके गले की वो फांस बनेगा जो ना निगलते बनेगी ना उगलते।